कोरोना का खतरा दुनिया में लगातार बढ़ता जा रहा है। कोरोना से निपटने के लिए दुनिया के कई हिस्सों में लॉकडाउन लगाया गया है, जिससे अर्थव्यवस्था पर काफ़ी असर हुआ है। अर्थव्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए सरकारों ने सशर्त ढील देना शुरू की है। कई देशों में इम्यूनिटी पासपोर्ट और जोखिम मुक्त सर्टिफिकेट के आधार पर लॉकडाउन में ढील देने के बारे में विचार किया जा रहा है। सरकार के इन विचार के बीच विश्व स्वास्थ्य मंत्रालय ने बड़ी चेतावनी दी है। WHO ने इम्यूनिटी पासपोर्ट और जोखिम मुक्त सर्टिफिकेट के आधार पर लॉकडाउन में ढील देने के विचार को दुनिया के लिए बड़ा खतरा बताया है। WHO ने बताया कि दुनिया में ऐसे कई मामले सामने आ चुके हैं जब कोरोना पीड़ित ठीक होने के बाद फिर से संक्रमित हो गए हैं। ऐसे में ये कहना गलत होगा कि जो लोग एक बार कोरोना का शिकार होकर ठीक हो गए हैं वो दोबारा संक्रमित नहीं हो सकते और वो पूरी तरह सुरक्षित हैं। स्वास्थ्य संगठन ने कहा, इस प्रकार की योजनाएं दुनिया भर में कोरोना के खतरे को बढ़ाएंगी, साथ ही अपने इम्यून को लेकर लोग एहतियात बरतना बंद कर देंगे। गौरतलब है कि दुनिया भर में अब तक 29 लाख से ज़्यादा लोग कोरोना से संक्रमित हो चुके हैं, वहीं 2 लाख से ज़्यादा लोगों की मौत भी हो चुकी है। कोरोना वायरस को लेकर दुनिया भर में जारी गाइडलाइंस किसी न किसी अध्ययन पर आधारित है। चूँकि इस वायरस को लेकर हर रोज कोई न कोई जानकारी सामने आ रही है, इसलिए समय के साथ दिशा निर्देशों में बदलाव भी किया जा सकता है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.